Hello guys, welcome back to my channel Meri Maa Sherawali. तो कैसे हैं आप सब? माता रानी की कृपा से और दोस्तों गुरुओं की कृपा से आप सभी ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। जय माता दी, सत श्री अकाल। सो आज की वीडियो नवरात्रों से रिलेटेड ही है। सो कल से नवरात्रि आपको पता ही शुरू होने जा रहे हैं। 9 अप्रैल से 17 अप्रैल तक रहेंगे। 18 अप्रैल को दशमी तिथि है। इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है, सो वो ज़रूर चेक कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद ये देखिए, ये पोशाकें और ये आसन सब कुछ बन गया है। तो मैंने आपको कहा था कि जब बन जाएगा तो आपके साथ ज़रूर मैं, अ, डिटेल वीडियो शेयर करूँगा कि कैसी बनी है पोशाकें। सो कल यही पोशाक हमारे माता रानी सभी भगवान जी धारण करेंगे। ये देखिए, बहुत ही सुंदर पोशाकें बनी है, बहुत ही प्यारी प्यारी बनी है। मैं आपको बता नहीं सकता कितनी सुंदर पोशाकें बनी है। ये देखिए, रेड कलर की तो वैसे ही बहुत प्यारी लगती है सभी भगवान जी के ऊपर, और वैसे भी ये बहुत सुंदर पोशाक बनी। फैब्रिक बहुत अच्छा था, मतलब बहुत ही अच्छी प्रिंटिंग हुई हुई थी इसके ऊपर, बहुत ही सुंदर द फैब्रिक था ये। और पोशाकें भी वैसी बहुत सुंदर बनी। इस बार मैंने कुछ चेंजेस किए पोशाक में, जैसे ऊपर ये बांधने के लिए जो बेल्ट जो है मैंने ये कपड़े की ही बनाई, नहीं तो मैं ये यही वाली जो लैस जो साइड में लगाता हूँ इसकी बनवाता हूँ, परंतु मैंने इस बार जो है ये वाली बनाई है। सो ये देखिए, बहुत ही सुंदर है, ठीक है। और ये इसका पटका, ये भी बहुत सुंदर बना है। पटका तो हमेशा सिंपल ही बनता है। ये है हमारी माँ सरस्वती जी की पोशाक जो बहुत ही सुंदर बनी है, बहुत ही प्यारी बनी है। ये देखिए, ये भी बहुत ही सुंदर है। ये देखिए माँ सरस्वती जी की पोशाक और ये इसके साथ का पटका। इधर आ जाएं तो इधर हमारे शिव परिवार की पोशाक है। ये बहुत ही सुंदर सी, बहुत ही प्यारी सी, ये देखिए बहुत ही सुंदर बनी है। ये देखिए बहुत ही प्यारी बनी है, पीछे अस्तर भी लगाया हुआ है। और इसके अभी जो पटके दो बनने बाकी हैं, जैसे माता रानी माँ पार्वती के लिए और भगवान शिव के लिए, ये गणपति जी का बन गया है। तो ये देखिए अभी उनका बनना बाकी है। मतलब मैंने आपको कहा ना कि बस ऑलमोस्ट डन हो ही चुका है काम, बस पटके थोड़े से रह गए बनने के लिए, फिनिशिंग भी कह सकते थोड़ी सी रह गई है बस। पटा वैसे पोशाक में सबके फिनिशिंग आ चुकी है, अच्छी तरह से डन हो चुकी है, बस इसके जो है पटके रहते हैं। ये राधा कृष्ण जी की पोशाक, ये भी बहुत ही सुंदर बनी है। ये देखिए इसके भी पीछे बहुत अच्छी फिनिशिंग आई हुई है, तो इसका भी अभी पटका बनना है। इधर आ जाते हैं तो ये है हमारे प्यारे से कान्हा जी की पोशाक, लड्डू गोपाल जी की पोशाक। इसके भी अभी फिनिशिंग करनी है अच्छी तरह से, फाइनल टचअप देना है अभी। ये देखिए बहुत ही सुंदर पोशाक बनी है हमारे कान्हा जी की। इसमें कान्हा जी बहुत प्यारे लगेंगे। ये देखिए और ये बना है आसन पूरे मंदिर का, बहुत ही सुंदर सा। ये देखिए, ये आसन बना है। तो इसी प्रकार से भगवान जी की सबकी पोशाक बन गई है, आसन बन गया, बस पहनाने की देरी है। तो आज मंडे है, एट अप्रैल है, तो अभी मैं जो है माता रानी को छोड़ के बाकी सभी भगवान जी को पोशाक पहना दूंगा, आसन भी बिछा दूंगा। सफाई मैंने जो है ऑलमोस्ट डन हो चुकी है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए, मैंने मंदिर का सारा सामान इधर एकत्रित किया हुआ है और ये हमारा मंदिर है माता रानी का। तो ये भी साफ़ सफाई हो चुकी है और सभी भगवान जी ये ऊपर बैठे हुए हैं अलमीरा के ऊपर। सो अभी अच्छी तरह से जो है मैंने साफ़ सफाई कर दी है, बस अब आसन बिछाना है और भगवान जी को विराजमान करना है और पोशाकें भी पहना दूंगा मैं आज ही माता रानी को, कल मैं पहनाऊंगा स्नान करा के, ठीक है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में जरूर बताएगा और जो मेरे चैनल पे नया आया सब्सक्राइब किए बिना ना जाएगा। Okay guys, bye, take care, जय माता दी। मिलते हैं आपको एक और न्यू वीडियो में। कल आपको जो है दर्शन जरूर करवाऊंगा, अगर हो सके तो कोशिश पूरी रखूंगा कि माता रानी की श्रृंगार वीडियो भी शेयर कर दूंगा, कोशिश रहेगी, ठीक है। ओके गाइस, बाय, मिलते हैं। हैप्पी नवरात्रि एडवांस।